नमस्कार, आप देख रहे हैं nation News. मैं हूं आपके साथ खुशबू सांघवी। बिहार में जो कोरोना का रफ्तार है उसमें अब जो है कमी देखी जा रही है। अगर पिछले कुछ दिनों की बात कर ले बिहार में तो जो कोरोना का आंकड़ा था वो लगातार उसमें बढ़ोतरी देखी जा रही थी। लगातार 1500 2000 के बीच में आंकड़े पाए जा रहे थे, लेकिन अब बिहार में जो कोरोना का आंकड़ा है उसमें कमी देखी जा रही है। अब जो है वो हज़ार के पास आंकड़ा देखा जा सकता है। तो वहीं आज स्वास्थ्य विभाग ने अपडेट जारी किया है। उस अपडेट के मुताबिक बिहार में जो टोटल कोरोना के केस हैं वो 846 पाए गए हैं, जिसमें अगर टॉप तीन जिलों की बात कर ले तो पटना, सहरसा और अररिया, ये तीन ज़िले हैं जिसमें सबसे ज़्यादा आज मरीज मिले हैं। पटना की अगर बात कर ले तो पटना में 203 मरीज मिले हैं। उसके साथ ही पटना जो है सबसे पहले पायदान पर है और दूसरे पायदान पर सहरसा है जहां छिहत्तर मरीज मिले और तीसरे पायदान पर जो है अररिया है, वहां टोटल जो मरीज हैं वो पचहत्तर हैं। तो हम आपको अब बताते हैं कि स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो ताज़ा अपडेट जारी किया गया है उसमें बिहार के अन्य हिस्सों में क्या कुछ स्थिति है वो हम आपको बताते हैं। अरवल में छः मरीज पाए गए हैं। वहीं औरंगाबाद की बात करें तो 18 मरीज मिले हैं। बांका ग्यारह, बेगूसराय चौदह, भागलपुर इकतीस, भोजपुर नौ, बक्सर आठ, दरभंगा में पाँच, ईस्ट चंपारण में चौदह, गया में चौबीस, गोपालगंज में नौ, जमुई में चौदह और जहानाबाद में सत्ताईस मरीज मिले हैं। वहीं अगर कैमूर की बात कर ले तो वहां दो मरीज पाए गए हैं। वहीं किशनगंज में नौ, लखीसराय में सात, मधेपुरा में सोलह, मधुबनी में बारह, मुंगेर में आठ, मुजफ्फरपुर में पैंतीस, नालंदा में इक्यावन, नवादा में पच्चीस, रोहतास में तेरह, समस्तीपुर में तेरह, सारण में सत्रह, शेखपुरा में दस, सीतामढ़ी में चार, सिवान में तीन, सुपौल में सात, वैशाली में सात और वेस्ट चंपारण की बात करें तो आठ मरीज पाए गए हैं। तो ये था स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो ताज़ा अपडेट जारी किया गया था, जिसमें आज बिहार के जो टोटल केस हैं वो 846 पाए गए हैं। वहीं अगर बिहार में टोटल मरीज की बात कर ले तो दो लाख अट्ठारह हज़ार नौ सौ चौंसठ मरीज हैं और वहीं अगर एक्टिव केसेस की बात कर ले बिहार में तो सात हज़ार आठ सौ चौरासी मरीज हैं। इसके साथ ही बिहार ने एक नया रिकॉर्ड बना लिया है। बिहार में जो रिकवरी रेट की प्रतिशत है वो छियानवे दशमलव सात चार प्रतिशत हो चुकी है। बिहार जो है रिकवरी मामले में सबसे आगे चल रहा है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए nation News के साथ। नमस्कार।